देश की सरकार को जरूरत है कि आप रोजगार के उपपर काम करें, हमारे लोग क्यों जाएं बार? आप ला सकते हैं बिल, ला सकते हैं, मगर दूसरे देश की सरकार के उपपर आपके कानून कैसे मानने होंगे? हमारे देश में इनके लिए एंप्लॉइमेंट हो दिली सरकार में मंत्रीवा आप नेता सोरभ भारदवाज ने कहा कि अगर लोगों को हिंदुस्तान में रोजगार मिले तो इन लोगों को क्या जरूरत है कि वे मध्य पुर्व या दूसरे देशों में छोटी-छोटी नोकरी के लिए जाए देश की सरकार को रोजगार पर काम करने की जरूरत है हमारे लोग क्यों भार जाएंगे अगर उन्हें या अच्छी नोकरी मिलेगी वहीं सोरभ भारदवाज ने आगे क्या कुछ कहा देखे ये वीडियो जाएं बार हमारे लोग को यहाँ पैच्छी नोकरी मिले आप ला सकते हैं बिल ला सकते हैं मगर दूसरे देश की सरकार के उपर आपके कानून कैसे मानने होंगे ये थोड़ा पिचीदा मामला है मगर सबसे पहली प्रायरिटी यह उनीची है कि हमारे देश में इनके लिए इंप्लॉइमेंट हो पिछले दिनों इसराइल के अंदर युद्ध चल रहा है और हर्याना के अंदर भरती हो रही है और हर्याना की सरकार अपनी पीट थप थपा रही है कि हम जो है इसराइल में मजज़ूरी करने के लिए लोगों को भेजने वाले है तो बहुत शर्म की बात है देश के अंदर रोजगार की जरूवत है डोडा में बीते तीन दिनों में चौथा एक्टरा सेट है था जो करने की कोशिस हुई प्रधान मंतरी के चुप्पी को लेकर इस्विदी फक्त सवाल लेकर रहे हैं देखे दस साल से भारतिये जद्धा पार्टी देश को गुमरह कर रहे थी कि हमने कश्मीर के अंदर शांती स्थापित कर दी हमने कश्मीर के अंदर चुनाव बंद कर दी हमने उसको यूनियन टरिटरी बना दिया हमने असेंबली खतम कर दी हमने नोट बंदी ले आए अब जो है उकरवाद खत्म हो गया जिस तरीके से ये करते रहे कि इंदर सरकार की खिलाफ धरना देते रहे जिस तरीके से चीन हमारे पुरगत्तर के अंदर करीब चार हजार स्क्वेर किलोमिटर जमीन हतिया चुका है जितने पड़ोसी देश हैं चाए नेपाल हो चाए बूटान हो चाए श्रिलंका हो जो भी हूं उनसे हमारे र इशिया के अंदर वैल्यू थी उसको भरती जनता पार्टी की सरकार के आने के बाद काफी धक्का लगा है देखिए 26 लाक देश के नौजवान बच्चे उनके भविश्य के साथ धोका हुआ और अगर सुप्रीम कोट कहते हैं काउंसलिंग नहीं रुकेगी तो जब काउंस इंवेस्टिकेशन का क्या फायदा होगा क्या फिर आप उस बच्चे को जो अल्रेडी कॉलिज में चला गया उसको उससे वापिस ला सकते हो ऐसा नहीं किया जा सकता तो काउंसलिंग ना रोक के अगर गड़बड हुई है तो उस गड़बड का हम निप्टा रही नहीं कर दूसरी बात जिस तरीके से केंदर सरकार डिफेंसिव है साफ दिख रहा है कि इसके अंदर एक बड़े लेवल पे गड़बड़िया हुई है और हिंदुस्तान के डॉक्टर पूरी दुनिया के अंदर जाने जाते हैं बड़े बड़े अस्पतालों के अंदर जो स्पेशल हैं वो हिंदुस्तान के हैं चाहे वो यूएस की बात हो यूरप की बात हो लंडन की यूके की बात हो वहाँ पे हमारी साख का क्या होगा जब वहाँ पे खबर जाएगी कि इनके यहां एक्जाम से पहले ही कोश्चन पेपर लीग हो जाते हैं और जो आदमी डॉक्टर बन दिया आप लोगों ने और आप इस पर जाच भी नहीं करा रहे हैं आप खुद ही आपके उपर आरोप है कि आपने गड़बड़ी करी और आप ही उसकी जाच कर रहे हैं ऐसा कैसे हो सकता है इंडिपेंडेंट जाच हो और सुप्रीम कोट मॉनिटर्ड हो और जल्दी उस ज जाच का रिजल्ट है अगर वो जाच जो है सालों तक चलती रही तो बच्चे दो बुड़े हो जाएंगे इनका तो करीर खत्म हो जाएगा